Hello everyone, you are watching FitFood Flavours और मैं हूं dietitian Manju Malik. So know your ingredient के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे Soy Chunks के बारे में। क्या सोया चंक Healthy होते हैं या नहीं, आ, कैसे बनते हैं Soy Chunks, उनका Nutrition क्या होता है, benefits क्या है, क्या कंट्रोवर्सीज हैं उनसे रिलेटेड, और एंड में बात करेंगे कैसे आप डाइट में उन्हें इंक्लूड कर सकते हैं। तो Soy Chunks जो हैं वो सोयाबीन के बाय प्रोडक्ट्स हैं और स्पेशली वेजिटेरियंस को वो काफ़ी पसंद हैं क्योंकि एक तरह से मीट के रिप्लेसमेंट की तरह वो काम करते हैं उनके लिए। उनका जो टेक्सचर होता है, जैसा फील आता है जब आप उन्हें कंज्यूम करते हैं। तो Soy Chunks जो होते हैं they are considered good source of lean protein because इनके अंदर फैट बिल्कुल नहीं होता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कैसे बनते हैं सोयाबीन के चंक्स। सो Soy Chunks जो होते हैं वो सोयाबीन ऑयल के बाय प्रोडक्ट्स होते हैं, या फिर अगर मैं सही टर्म का इस्तेमाल करूं तो जो डी फैटेंड फ्लावर यानी आटा, बिना फैट का जो आटा बच जाता है उससे बनाए जाते हैं सोया चंक। इसीलिए इनके अंदर फैट का जो अमाउंट होता है वो काफ़ी कम होता है। अगर मैं स्टेप्स में बताऊं कि कैसे इन्हें मैन्युफैक्चर किया जाता है, यानी ऊपर का जो उनका छिलका होता है उसे ऊपर उतारा जाता है और फिर इन्हें रोलर्स के अंदर दबाया जाता है। इससे कुछ एक्सेस लिक्विड जो होता है वो निकल जाता है और एक कह सकते हैं कि गुद्दा जैसे बच जाता है। और उसके बाद वो जो मटेरियल होता है वो लेकर जाया जाता है रिफाइनरीज के अंदर, रिफाइंड ऑयल वहाँ से बनाया जाता है। तो पहले स्टेप में जो लिक्विड निकलता है गाढ़ा, वो बेसिकली कह सकते हैं कि कोल्ड प्रेस मेथड होता है ऑयल निकालने का। लेकिन इसके बाद निचोड़ कर पूरा ऑयल निकालने के लिए रिफाइनरीज में केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है काफ़ी हाई टेम्परेचर पे, जिससे ऑयल को एक्सट्रैक्ट किया जाता है कम्प्लीटली। और फिर उसके बाद जो रेसिड्यू, जो फाइबर बचता है वो डीफैटेंड फ्लावर की तरह निकलता है। बाहर के देशों में पहले क्या होता था, इनफैक्ट इंडिया में भी, कि ये जो माल होता था वो गाय भैंसों को खिला दिया जाता था। लेकिन फिर किसी ने दिमाग लगाया कि what if हम इससे भी कोई प्रोडक्ट बनाकर उसे सेल करें, तो फिर वहाँ से बना सोया चंक। उस डीफैटेंड यानी बिना फैट के सोयाबीन के आटे को गूंदा गया और फिर उससे छोटी-छोटी बड़ियाँ बनाई गई। जब इनिशियली इंट्रोड्यूस इसे किया गया तो ये काफ़ी ज़्यादा फेल रहे थे इंडियन मार्केट में, बट फिर नॉर्थ इंडिया में बहुत सारी पार्टीज़ में, वेडिंग्स में इन्हें गेस्ट को खिलाया गया, कई जगह इन्हें सैम्पलिंग के तौर पर फ्री खिलाया गया और वहाँ पर उसका टेस्ट जो है वो थोड़ा थोड़ा चढ़ा टंग पर and then slowly steadily it started to gain popularity और इसमें बहुत ज़्यादा मार्केटिंग का भी हाथ रहा, पब्लिसिटी का भी हाथ रहा। तो टेक्सचर्ड मीट आप इसे कह सकते हैं और क्योंकि ये इतना ज़्यादा प्रोसेस्ड है, इसे बॉईल किया जाता है शुरू में, फिर इसको प्रेस किया जाता है, फिर इसको इसे इसे और ज़्यादा प्रोसेस किया जाता है, इसीलिए आपको इसे ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिंपली आप इसको गर्म पानी के अंदर डिप करके छोड़ दीजिए, ये स्वेलअप हो जाता है, ये काफ़ी डिहाइड्रेटेड हो जाता है इतने प्रोसेस के बाद और जैसे ही पानी के कांटेक्ट में आता है इट गेन्स हाइड्रेशन और ये वॉल्यूम में काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। तो ये तो था कैसे बनता है ये। कहेंगे कि सोयाबीन के जो एक्चुअल न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो काफ़ी मिसिंग होते हैं एंड ये एक बाय प्रोडक्ट है सोयाबीन के ऑयल का। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं कि कितना प्रोटीन बचता है। सोया चंक में लीन प्रोटीन होता है। लीन प्रोटीन का मतलब जो है कि टोटल अमाउंट से आपको कितना प्रोटीन मिल रहा है, कितना फैट है उस फूड के अंदर, कितना कार्ब है, तो उसकी रेशियो को देखा जाता है। इसके अंदर थोड़ी मात्रा में iron, vitamin A, vitamin C भी होता है और कुछ और इंपॉर्टेंट माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। ना अब मैं आपको कंपैरिजन दिखाऊंगी सोया चंक का, सोया पनीर का, ये जिसे टोफू भी कहा जाता है, और बॉइल्ड सोयाबीन का। तो यहाँ पर पिक्चर काफ़ी क्लियर हो जाती है। एक कप जब हम सोया चंक की बात करते हैं तो वो होता है 45 ग्राम्स का और उसमें सर्विंग होती है तीन से चार लोगों की। कैलोरी 155, कार्ब्स बहुत कम 16 ग्राम, प्रोटीन 22 ग्राम और फैट नहीं होता है। लेकिन अगर हम इंडिविजुअल सर्विंग की बात करें तो यहाँ पर एक पर्सन को इससे मिलता है सात से आठ ग्राम प्रोटीन। वहीं हम टोफू की बात करते हैं तो एक कप टोफू के अंदर होते हैं 225 ग्राम के आसपास की सर्विंग और इसमें भी तीन से चार लोग खा सकते हैं। कैलोरी 320 ग्राम, जिसमें फैट से ज़्यादा कैलोरी आ रही हैं, फैट 14 ग्राम के आसपास, 7 ग्राम कार्ब्स, यानी कार्ब्स इसके अंदर भी कम होते हैं, प्रोटीन 38 ग्राम। तो और पर सर्विंग की बात करें तो दुगना मिल रहा है। टोफू अगर आप खाते हैं डाइट में तो आपको पर सर्विंग 12 से 14 ग्राम प्रोटीन मिलता है। वहीं उबले हुए सोयाबीन की बात करें तो कैलोरी ऑलमोस्ट सेम है, कार्ब्स ज़्यादा हैं इसके अंदर, फैट ज़्यादा है, प्रोटीन जो है वो भी ऑलमोस्ट इक्वल है as compare to soya paneer. So as a vegetarian अगर आप सोया को इंक्लूड करना चाहते हैं डाइट के अंदर तो there are multiple form जिससे आपको ज़्यादा प्रोटीन मिल सकता है as compare to soya chunk और उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू भी हाई होती है। सो, अगर आपको वैरायटी के तौर पे इसे डाइट के अंदर इंक्लूड करना है, it is a good option. Otherwise tofu has मोर और higher amount of protein as compare to soya chunks and also soybean को आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसके benefits की। एक अच्छा मीट सब्स्टिट्यूट है वेजिटेरियंस के लिए, फीमेल्स में हार्मोनल बैलेंस के लिए सोयाबीन अच्छा होता है, लीन प्रोटीन है, शुगर लेवल को रेगुलेट करने में हेल्प करता है और सोया चंक काफ़ी सस्ता है, it is very economical. अगर आप पर सर्विंग अगर आप बाकी मीट प्रोडक्ट्स की बात करेंगे तो उसके कंपैरेटिवली ये सस्ता पड़ता है। Also it is a good quality protein. Soybean का जो प्रोटीन होता है अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन माना जाता है। अमाइनो एसिड्स का जो प्रोफाइल है काफ़ी अच्छा है इसके अंदर। ये इन्फ्लेमेशन को कम करने के लिए, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए भी यूज़फुल है। It is considered very good for female. इसके अलावा मेल्स भी अगर इसे मॉडरेशन में कंज्यूम करते तो उनके लिए काफ़ी हेल्दी साबित हो सकता है ये। नाउ अब बात करते हैं कुछ कंट्रोवर्सीज़ की जो सोया चंक से जुड़ी हुई है। तो पहली कंट्रोवर्सी यही है जो सोया को लेकर हमेशा डाउट रहता है कि सोया के अंदर होते हैं आइसोफ्लेवोनाइड्स, फाइटो एस्ट्रोजन बेसिकली, जो फीमेल हार्मोन को आपकी बॉडी के अंदर मिमिक कर सकते हैं। Now phyto oestrogens जो होते हैं ये वो वाले होते हैं जो आपकी बॉडी के अंदर एस्ट्रोजन को एक्चुअली बैलेंस करने में हेल्प कर सकते हैं। इसीलिए females during their menopause they should include soya in their diet, because अगर उनकी बॉडी के अंदर फ्लक्चुएशन हो रहा है एस्ट्रोजन का तो उसे बैलेंस करने के लिए यूजफुल है। Now mails इसीलिए कम खाते हैं because इसके अंदर फीमेल हार्मोन्स हैं, प्लांट बेस्ड, तो उन्हें लगता है कि उनके अंदर फीमेल हार्मोन्स आ जाएंगे। बट अगर आप इसे मॉडरेशन में कंज्यूम करते हैं, 15 टू 20 ग्राम प्रोटीन अगर आप सोया से ले रहे हैं ऑन अ डेली बेसिस, तो वो आपके लिए एब्सोल्युटली सेफ है। It will not cause any hormonal disruption in male और फीमेल। नेक्स्ट जो कंट्रोवर्सी है वो है इसकी क्रॉप से रिलेटेड। सोया जो है उसका एक्सपोर्ट जो होता है वो मोस्टली दो कंट्रीज से होता है। 80% जो सोया है वो ब्राज़ील और यूएस से आता है। तो सोया की जो खेती होती है वो बहुत आसान होती है, लेकिन इसमें कीड़ा लगने का भी चांसेस होता है। तो ऐसे में हमारे यहाँ पे क्रॉप के ऊपर पहले पेस्टिसाइड्स को छिड़का जाता था उससे बचाने के लिए, लेकिन जिस तरह यूएस में खेती की जाती है, ब्राज़ील में, वहाँ बहुत बड़े-बड़े खेत होते हैं and it is not easy to do that kind of of a routine on the crop on a regular basis, या फिर उस तरह से ध्यान रखना जिस तरह एक छोटा किसान अपनी खेती का रख सकता है। तो ऐसे में वहाँ पर बार-बार साइंटिफिक डेवलपमेंट होते हैं, रिसर्च बहुत ज़्यादा की जाती है। तो ऐसे ही रिसर्च का नतीजा है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, और सोयाबीन इसमें सबसे पॉपुलर है। तो वहाँ पर सोयाबीन के सीड के अंदर ही ऐसे केमिकल्स ऐड कर दिए जाते हैं कि जब उस क्रॉप के अंदर कीड़ा लगने होता है तो वो क्रॉप ही उस कीड़े को मार देती है। वो क्रॉप के अंदर पाए जाने वाला केमिकल जो है वो डिस्ट्रॉय कर देता है अगर उसके अंदर इंसेक्ट या पेस्टिसाइड्स लगने के चांसेस होते हैं। सो, अगर वो केमिकल एक एक कीड़े को मार सकता है तो ह्यूमन बॉडी पर भी उसका साइड इफ़ेक्ट होता होगा। तो ऐसे में जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप होती है उसकी संख्या बहुत बढ़ गई है और इसीलिए इसका जो सबसे आसान तरीका है कि जब भी आप सोया से रिलेटेड प्रोडक्ट खरीदें, make sure they are organic and they are GMO free. तो स्पेशली मैं सोया के फूड के अंदर ये रेकमेंड करती हूँ, go organic and go GMO free. अगली बात करते हैं कि इसे यूज़ कैसे कर सकते हैं। ना सबसे पहले तो मैंने आपको तरीका बता दिया कि इसको बॉईल करना बहुत ज़रूरी है and you can add some spices when you boiling it. तो अगर आप उसमें सॉल्ट, कुछ क्यूमिन सीड्स या क्यूमिन का पाउडर ऐड कर देते हैं, चिली पाउडर या कुछ और स्पाइसेस ऐड कर देते हैं तो वो इन्फ्यूज़ हो जाते हैं बॉइलिंग के टाइम ही। उसके बाद आप इसे करीज़ में डाल सकते हैं, इसकी नॉर्मल आप सब्ज़ी बना सकते हैं wherein you can just saute some tomatoes and add this to that. अब आप बिरयानी में, आप पुलाव में इसे ऐड कर सकते हैं। आप इसे बॉईल करके अपने डो के अंदर इसका मिक्सचर मिक्सी में इसे घुमाकर ऐड कर सकते हैं। आप इसे सैलेड के अंदर, चाट के अंदर, मिलेट्स के अंदर ऐड कर सकते हैं। So again sky is the limit. So this was all about whether soya chunks are healthy or not. Yes, they have protein, but अगर हम बाकी सोया प्रोडक्ट से कंपेयर करें, बिकॉज ये भी एक सोया का बाय प्रोडक्ट है, तो उसके कंपेरेटिवली इसमें प्रोटीन थोड़ा कम है, लेकिन वैरायटी के लिए आप इसे डाइट के अंदर ऐड कर सकते हैं। और जो कॉन्ट्रोवर्सीज मैंने आपको बताई, they are safe to consume, but make sure you buy organic and use use organic soya. So I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। Thanks for watching. Stay healthy, stay fit, stay active, and I'll be back very soon. Until next time, you take care. Bye bye.